जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अप्रैल माह के कन्या राशि फल के बारे में। दोस्तों, अप्रैल माह की शुरुआत हो चुकी है और जैसा कि आप सभी जानते हैं, अभी लॉकडाउन की स्थिति भी बनी हुई है और 14 अप्रैल तक ये लॉकडाउन है। इसके बाद का समय आपके लिए कैसा रहेगा और ये समय भी आपके लिए किस तरह से रहेगा, इस वीडियो में हम जानेंगे। देखिए, लॉकडाउन की स्थिति, आप घर में बैठे हैं, कुछ लोग हैं जो घर में बैठकर भी काम कर रहे हैं और यानी ऑनलाइन वो अपने कार्य से जुड़े हुए हैं और कुछ नई नई स्कीम लोग बना रहे हैं, कुछ नए आइडियाज़ लोग घर में बैठकर ले रहे होंगे और इसके बाद जब आप काम पर लौटेंगे तो आपकी स्थितियाँ किस तरह से परिवर्तित होंगी। और देखिए, लॉकडाउन की स्थिति है, ग्रह नक्षत्र उसी तरह से अपने काम कर रहे हैं, उसी तरह से अपने जो स्थितियाँ हैं वो बदल रहे हैं। तो ये एक एक ही ऐसी स्थिति है कि जिससे हम जल्दी ही बाहर निकलेंगे और सब कुछ ठीक होगा। तब आपका जो जीवन होगा वो सामान्य होगा और किस तरह से आपका वो व्यतीत होने वाला है इस वीडियो में जानेंगे। तो बात करेंगे कार्य क्षेत्र के बारे में, करियर के बारे में, प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, आपका स्वास्थ्य, दाम्पत्य जीवन और साथ में वीडियो के अंत में हम आपको बताएंगे एक ऐसा महोपाय जो इस महीने में आपके लिए बहुत कारगर साबित होगा। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में जो बेल का आइकन है उसको प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, कन्या राशि की हम बात कर रहे हैं और कन्या राशि के लोगों के लिए इस महीने में बुध की जो स्थिति है वो आपके महीने की शुरुआत में छठे भाव में है, जिससे किसी भी तरह के वाद विवाद में अगर आप फंसते हैं तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। और अगर आप किसी वकालत के पेशे से जुड़े हैं तो आपको अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। लेकिन वहीं स्वास्थ्य के प्रति थोड़ी सी सावधानी यहाँ आपको ज़रूर रखनी होगी। और इसके बाद जैसे ही बुध का गोचर आपके सातवें भाव में होगा तो आपको बल मिलना शुरू हो जाएगा, क्योंकि बुध ऐसे जगह बैठकर यहाँ देखेगा कि आपके विचारों में कितनी दृढ़ता आती है। जिस काम को करेंगे पूरे मन लगाकर करेंगे और उसमें सफलता भी अर्जित करेंगे। इस समय आपकी व्यवहारिकता में वृद्धि होगी, व्यापार में भी आपका जो व्यवहार है वो बहुत काम आएगा, जिससे लोग आपसे काफ़ी प्रसन्न होंगे। आपकी बात में हंसी मजाक करने से लोगों के मन भी हल्के होंगे और लोग इस समय इस आपके जो हंसी मजाक का स्वभाव है उसको काफ़ी अच्छा समझेंगे भी। आपका आचरण अच्छा होगा, धार्मिक भी होगा, धर्म कर्म के कामों में भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे, दान पुण्य भी आप करेंगे। तो अप्रैल के महीने में जीवन के कुछ क्षेत्रों से अगर आपको जोड़ा देखा जाए, जोड़कर देखा जाए तो बहुत ही अच्छा ये साबित होगा। अब कार्य क्षेत्र की हम बात कर लेते हैं। तो देखिए, कार्य क्षेत्र को देखें तो दसवें भाव में राहु आपके लिए कई तरकीबें लड़ा रहा है आपको आगे बढ़ाने के लिए। यहाँ राहु की मदद से आपको आगे बढ़ने के लिए कई मौके मिलेंगे।
इस समय जब आप अपने काम पर लौटेंगे या अगर आप घर बैठकर काम कर रहे हैं तो आपके वरिष्ठ अधिकारी जो हैं वो आपके काम से काफ़ी प्रसन्न रहेंगे। लेकिन एकादश भाव पर तीन तीन ग्रहों का प्रभाव आपके यहाँ समय समय पर आपके बॉस आपके काम को परखेंगे भी, इस बात को ध्यान रखें। और अगर वह काम आपका सही निकला तो आपको काफ़ी प्रोत्साहन भी मिलेगा और पदोन्नति भी हो सकती है। तो बहुत इंपॉर्टेंट ये समय आपके लिए रहने वाला है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं, अपने काम पर ध्यान नहीं देते हैं तो आप परेशान भी हो सकते हैं। कर्म भाव से अष्टम भाव में शनि, मंगल और बृहस्पति की युति बन रही है, जो आपकी नौकरी में परिवर्तन का योग बना रही है। वर्तमान में नौकरी बदलने का प्रयास करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। आप में से कुछ लोगों को इस काम में सफलता की प्राप्ति निश्चित रूप से होगी, लेकिन घबराने की आवश्यकता भी नहीं है, क्योंकि नई नौकरी भी आपको जल्दी ही मिल जाएगी और आर्थिक तौर पर आप पहले के मुकाबले अधिक सैलरी भी ले पाएंगे। पद का लाभ भी आपको प्राप्त होगा। और अगर आप कोई बिजनेस करते हैं तो सप्तम भाव में जो उपस्थित सूर्य है वो आपके लिए एक बड़ी अच्छी डील करवा सकता है। साथ ही साथ तीन ग्रहों का ग्यारहवें भाव को देखना आपके लिए कई तरह की योजनाओं को भी सफल बनाता हुआ दिखाई दे रहा है, जिससे बिजनेस को आगे ले जाने में आप कामयाब होंगे। सूर्य के अष्टम भाव में गोचर के दौरान महीने के उत्तरार्ध में आपको कानून के विरुद्ध कोई व्यापारिक गतिविधि ना करने की हिदायत ज़रूर हम देते हैं। ऐसी किसी जो कानून के विरुद्ध काम हो उसको आप ना करें, वरना आपको भुगतान का सामना भी करना पड़ सकता है। अब आपकी आर्थिक स्थिति की बात करते हैं तो देखिए, आर्थिक तौर पर अगर नज़र दौड़ाएं तो इस दौरान आपके जो शुक्र है नवम भाव में बैठेंगे और आपके लिए शुक्र के नवम भाव में बैठना आमदनी का एक बहुत अच्छा जरिया बनने वाला है। और इसके अलावा पंचम भाव में शनि, मंगल और बृहस्पति की युति भी आपको एक से अधिक माध्यमों से आपको बहुत अच्छे लाभ की प्राप्ति करवा सकती है। हालांकि बीच-बीच में आपको ऐसी स्थिति भी देखने को मिलेगी कि आपका काम बनते बनते रह जाएगा, यानी अटक सकता है आपका काम, जिसकी वजह से आपको काम पूरा होने में थोड़ा विलंब हो जाए। लेकिन उसके अलावा उसके बाद भी आपके पास धन के कई अवसर प्राप्त होंगे, भली प्रकार आप उनका फ़ायदा उठा पाएंगे। आपने जो शिक्षा ग्रहण की है और यदि आपकी कोई विशेष रुचि है तो उस माध्यम से भी आप धन अर्जित कर पाएंगे। सूर्य के अष्टम भाव में गोचर से सरकारी क्षेत्र से संबंधित जो समस्याएं थीं वो आपकी पूरी हो सकती हैं। महीने के शुरू में खर्चे ज़रूर हो सकते हैं, लेकिन इस हफ्ते भर के बाद खर्चों पर नियंत्रण भी होगा और आपको जो आर्थिक समस्या हो रही थी वो आपकी सुलझेगी। आपकी आमदनी आपके लिए इस समय पर्याप्त रहेगी और अगर आप व्यवसाय करते हैं तो देखिए बृहस्पति की कृपा से आपको निश्चित रूप से लाभ देखने को मिलेगा। और अगर आपका जीवन साथी भी कामकाजी है, यानी आप मैरिड हैं और आप दोनों ही वर्किंग हैं, तो इस दौरान आपको अच्छा धन लाभ देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से आर्थिक स्थिति काफ़ी अच्छी बनती हुई दिखाई दे रही है।
अब हम बात करते हैं आपके प्रेम और पारिवारिक जीवन की। प्रेम, वैवाहिक जीवन और पारिवारिक जीवन दोनों की बात करें तो देखिए, प्रेम संबंध की देखें तो पंचम भाव में जो है आपके बैठे शनि, मंगल, बृहस्पति की जो युति है, वहाँ एक और तो बृहस्पति की स्थिति अनुकूल रहेगी और शनि और मंगल बार बार आपके लिए विरोधाभास की स्थितियाँ बनाते रहेंगे, जिसकी वजह से लव लाइफ में कभी कभी नेगेटिविटी अधिक हो जाएगी। यानी आप और अपने प्रियतम के बीच आपको झगड़ा विवाद होने की संभावनाओं को टालना होगा। शनि और मंगल की स्थिति विचारों का मतभेद करा सकती है, जिससे रिश्तों में कुछ उबाल आ सकता है। तो इसलिए ऐसी स्थिति में सोच समझकर आगे बढ़ना आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। प्रियतम से कम से कम शब्दों में ज़्यादा से ज़्यादा बातें कहें, बातों का चयन, शब्दों का चयन भले पूर्वक लें ताकि रिश्ते में कोई दरार ना आए। जो लोग अभी तक सिंगल हैं, इस महीने में किसी की दस्तक हो सकती है। कोई आपको इस समय मिल सकता है जो आपको महत्वपूर्ण लगे। तो कोई भी रिश्ता बनाने से पहले कई बार ज़रूर सोच लें ताकि बाद में ना पछताना पड़े। अगर आप विवाहित हैं तो देखिए ये जो महीना होगा ये आपके लिए कई तरह के परिणाम लेकर आया है। महीना की महीने की जो शुरुआत से ही सूर्य आपके सप्तम भाव में विराजमान रहेंगे। आपके जीवन साथी के व्यवहार को थोड़ा सा उग्र बना सकते हैं और आप दोनों में किसी बात को लेकर संघर्ष या कहें अहम की लड़ाई हो सकती है, तो थोड़ा ध्यान देना होगा। रिश्तों में समस्याएँ जन्म लें उससे पहले उन रिश् उन जो समस्याएँ हैं उनको ख़त्म आप कर दें तो अच्छा रहेगा, वरना सुकून नहीं मिल पाएगा। धैर्य धारण करना है। जैसे ही सूर्य का गोचर तेरह अप्रैल को अष्टम भाव में होगा तो स्थिति में अचानक से बदलाव आएँगे और जो दाम्पत्य जीवन है वो पहले की भांति आपका अच्छा बन जाएगा। इसके साथ साथ आप दोनों के बीच की जो समझदारी है आपके रिश्ते को और अधिक मजबूत बनाती हुई दिखाई देगी। आपका जीवन साथी जहाँ काम करता है, व्यापार करता है, तो ये महीना उनके लिए विशेष उपलब्धि दिला सकता है। कार्य का भार एकदम से तेज़ी से बढ़ जाएगा, क्योंकि देखिए जो अभी वर्किंग नहीं है, अभी घर पर बैठे हैं, वो अपने काम पर लौटेंगे तो कार्य के कार्यभार काफ़ी अधिक होगा, व्यस्त जीवन हो जाएगा। लेकिन साथ ही विशेष उपलब्धियाँ मिल सकती हैं इस दौरान और धन की भी प्राप्ति हो सकती है। दूसरे शब्दों में कहें तो जो महीने के बाद का समय है काफ़ी अच्छा समय आपके लिए रहने वाला है। इससे कार्य क्षेत्र में भी उन्नति होगी और दाम्पत्य जीवन में भी अच्छे प्रयास देखने को मिलेंगे। पारिवारिक जीवन की बात करें तो देखिए चौथे भाव में उपस्थित जो केतु है बहुत अच्छे संकेत नहीं दे रहा है। माता के स्वास्थ्य का खास तौर से ध्यान रखना होगा और पिता के स्वास्थ्य पर भी नज़र पर बनाए रखें। लेकिन भाई बहनों से अच्छी सफलता मिलेगी और इस समय आपको अपने परिवार के किसी सदस्य की मदद भी करनी होगी। उस आपकी मदद से उनका कोई काम हल हो सकता है। परिवार आपके अच्छा परिवार के लिए रहेगा। माता के स्वास्थ्य का ही बस ध्यान आपको रखना होगा। और इस समय देखिए, कोई खास शत्रु आपके किसी खास मित्र, रिश्तेदार, भाई बहन को आपके खिलाफ भड़का सकता है, तो इन चीज़ों से थोड़ा सा सावधान रहना होगा। अब बात करते हैं आपके स्वास्थ्य की, जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए, स्वास्थ्य की बात करें तो आप एक तो वसायुक्त भोजन ना करें, यानी ज़्यादा ऑयली भोजन ना करें तो अच्छा होगा। वो शारीरिक रूप से आपको परेशान कर सकता है और शाकाहारी ही भोजन करें तो अच्छा है। इस दौरान आपको पेट दर्द या जोड़ों दर्द जैसी शिकायतें हो सकती हैं या फिर पेट संबंधी कुछ समस्या हो सकती है। तो अगर ऐसा होता है तो तुरंत डॉक्टर से परामर्श लें, समय पर इलाज कराएँ ताकि बीमारी बड़ी ना हो जाए। इस बात का ध्यान ज़रूर रखें। मानसिक रूप से खुद को बचाए रखने के लिए नियमित रूप से प्राणायाम करें या कपालभाति कर सकते हैं, व्यायाम जो करते हैं वो कर सकते हैं, जिससे मानसिक और शारीरिक रूप से दोनों से ही आप उत्तम स्वास्थ्य को बना सकें। अब बात करते हैं इस महीने के उस महा उपाय के बारे में जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो देखिए, इस महीने आपको क्या करना है। प्रत्येक रविवार के दिन आप भैरव मंदिर जाकर भैरव बाबा के दर्शन करें। अगर आप ये नहीं कर सकते हैं तो आप जो कुत्ता आपको कोई दिखाई दे, कुत्ते को रोटी और दूध आप ज़रूर डालें, या फिर पक्षियों को सात तरह का अनाज आप डालें। इससे घर परिवार में सुख शांति होगी और आपके कार्यक्षेत्र में भी आपके लिए अच्छा समय रहेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।